तो आज हम पढ़ेंगे BSC 1st Semester का Lecture 8 तो लेक्चर 7 तक आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं प्लेलिस्ट बनी हुई है तो आज हम देखेंगे Hydrogen Bond यानि हिंदी में भी Hydrogen Bond कहते हैं से तो इसमें है वे है आकर्शन बल जिसके दुआरा किसी अनू का Hydrogen परमानू उसी अनू या दूसरे अनू के परबल रिन विद्यूत परमानों से जुड़ा रहता है Hydrogen Bond कहलाता है Hydrogen Bond कहलाता है इस बंद को कटी लाइनों से परदशित करते हैं यह है बंद सैसयोजक बंद से दुरबल होता है क्योंकि इसकी बंद उर्जा 65-70 किलो जूल परती मोल और सैसयोजक बंद किसी अनू का Hydrogen परमानों मतलब जो Hydrogen परमानों होता है वो उसी परमानों मतलब Hydrogen से या फिर किसी और अनू से दूर्बल रिन विद्यूत मतलब जो लो Electronegative वाले होते हैं उससे जुड़ा रहता है तो उसे क्या कहते है Hydrogen Bond तो इसमें आप देखते हैं जिसकी Electronegativity सब से ज जाता है जैसे HF में देखते हैं इन दोने में किसकी Electronegativity ती जादा है तो इसकी फ्लॉरीन की जादा है तो जो Electrone होगा वो फ्लॉरीन की तरफ जाएगा तो इस पे एक आंशिक क्या जाएगा नेगेटिव और इस पे क्या जाएगा आंशिक पोजिटिव चार्ज तो यह ए यह पताएं वह सारम आपया गया अगर वह सारे है जैसे हैं हैime एक कि ए मान ला ह ऑंने प स्फिटेव चार्ज नेगेटिव पोजिटिव नियाओ तो इन तीनमे यह एं तीनम पर क्या है यह एक पर आंशिक पोजिटिव और यह पे निगेटिव इस पर क्या है पोजिटिव इस पे बीच बन बन जाएगा इस ही बन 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 जाएगा इस यह बन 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 को इसे आप शोटकट में एच बंड भी लिख सकते हैं यह एक हाइडोजन बन आप इसमें इक गया है है प्रव prosecut होते हैं उनसे 7 बंद वारा जुड़ जाते हैं और एक दूस्रे से जिसमें वह बंद पघREE है सहसोईजिक बंद इसमें तो एक एलेक्ट्रोन जा रहा है तो इसमें क्या बनेगा है और यह तो यह है जो दो परमांड के बीचे बना और यह जो इन दोनों के बीच में यह वाला बॉंड यह क्या कहला है गा कर दोने दोननों चाहिख और यह जो डցमकी इसकाओ सो सभी, इसमें बने दोकि अंदीन होते है है तो इसमें परमचान गया है है क्योंकि इसकी बंदो जा जो hydrogen bond से कम होती है। इसलीए दुर से नथे अग्जामपल. erson 103-Por और उपर H होता है और यह तीन पर्मान धू लेंगे यह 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 हैं यह है कि यह हैं कर फास पास आहे तो इनमीं प्या बनेगा एक कटी सारी जाते हो जाते हैं तो ग्यास बन जाती है है इसारिक्ट की थिन्ट में ग्याद यूडियू है हैं इसमें दो यह होते हैं तो एक चाइब बीच में इक तो यह जाया जाए है और आपको हाईडोजन बॉंड का जो यह होते हैं फ्लोरी ऑक्सीजन और नाइटोजन इन तीनों का जो होता है लक्ट्रो नेगेटिव तो ज्याद़ होती है और यह सबसे ज़्यादे हाइडोजन बॉन प्रदेशित करते हैं सबसे ज़्यादे कुन करता है फ्लोरीन फिर ऑक्सिजन फिर नाइट्रोजन यह आपको याद रखना है बहुत इंपोर्टेंट है यह ठीक है यह आपको यह अच्छे से याद कर लेना कि जितने भी अनू है जितने भी पर परमानू है उनमें सबसे ज़्यादे इलेक्ट्रोग्टिविटी किसी होती है फ की और फिर उसे कम ऑक्सिजन की फिर उसे कम नाइट्रोजन की तो इनने अगर इनके साथ कोई भी अनू परमानू मिलकर अनू बना रहा है तो उनमें हाइडोजन बॉन सबसे अधिक पाया ज होते हैं पहले है इसमें अंत्रेवानू खैर्डोजन बॉन हि में इंटर मॉलेक्युड हाइडोजन बॉन सरुज स्मान या σथाने समान अनू के मत्य बनते हैं बनता है और तो हईडोजन बन कहलाता है इस मनत के कारण अनू का संगुनन हो जाता है तो हेस parecer किहां है जो वे हाय ॐंडोजन बहुते हैं वह साम्मान मतलब जो आणू समान भी हो सकते हैं तो हम देखWhen सब्सक्राइब करें लेकिन हम अगर 25 सिर इसमें इसमें घर बहुत चुने किस्थ एक्जाम्पल यह HF है इसमें अलग-अलग अनु है तो समान या एसमान अनु के मध्या बनता है अंत्रा अनु खाइडोजन बॉन कहलाता है इस बंद के कारण अनु का संगुनन हो जाता है मतलब यह जूट जाते हैं तो उसे कहते हैं संगुनन जैसे एक्जाम्पल देख लेते हैं इसके H2O, NS3, HF, C2H5OH आदी अनु में यह बंद पाया जाता है तो HF अनु में देख लेते हैं हम तीन बा लिखेंगे तो इन में क्या बंद पाया जाएगा अंत्रा अनु क्योंकि यह दो मोलिक्यूल के अंदर बन रहे है तो दो मोलिक् मानु इससे कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन दो तो होने चाहिए तो इसमें क्या बनेगा अंत्रा अनुक हाइडोजन बॉंड और NS3 में देख लेते हैं इसमें चार पर्मानु में तो यह चार इसके संद्रस्ट में कैसी होता है ऐसे होते हैं और नाइटोजन इदर क्या पहते हैं यहां अंत्रा अनुक हाइडोजन बोड के पे ऐसे दूल होता और कि इसमें कैवरण कम होता है तो इसमें क्या कहा अंत्रा अनुक के अन्दर क्या बन्तल jacketлом हो कि हमने उपर यानि इंग्रिश में क्या कहेंगे इंट्रा मॉलिक्यूल हाइडोजन बोन तो यह बंद अंत्रा अनुक हाइडोजन बंद की अपेक्षा दूरबल होता है यह जो अंत्रा अनुक हाइडोजन बंद की अपेक्षा दूरबल होता है क्योंकि इसमें संगुनन कम होता है क्योंकि स्फव्द अंतन हैं और थो हईजलियल यहायड नो में तो इसमें क्या बनेगाária बनेगा यो 1 komun olmas सिर्फ अलगा हे से 3 एक मॉलिकुल सबस्क्राइब तो सिर्फ नहिете पूर 1 तो इसमें दो अलगा अलगा मॉलिक पूर वाले में हफ अलग अलग है लेकिन ये पूरा एक संड़चना है तो इसमें क्या बनेगा अन्तरानेक हाइडोजन बॉंड अब हाइडोजन बॉंड की प्रकति देख लेते हैं कैसे होते हैं अइस्थे वैद्यूत होती है h-bond बनने की चमता केवल नहीं पर्मानो में पाई जाती है जिननका पर्माणो अकार चोटा और विद्युतुरनाथ मक्ता अहती हों जिसकी विद्युतुरनात बनेगा अहती होppen प्रभल प्रभल होगा। इसका आकार छोटा होगा उसमें वी अगर विद्यूत्रुनात्मक्ता जिसके ज्यादा होगी उसका चोटा हुआ तो इसमें बंध बनेगा वह परबल बनेगा ठीक है आगए यह तक आपका पूरा हुआ तो इसकी पीडियो चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से डा झाल झाल